बिहार में परिटन की संभावनाय अप्रमपार है उसमें सड़क निर्मान और परिटन स्थलो को विक्सित करना एहम प्राथ मिक्ता रही है यही कारण भी है कि आज के समय में राजगीर का जू सफारी हो या नेचर सफारी बेनुवन के साथ ही गया सीता मढ़ी, दरभंगा जैसे धारमिक्स थलो का विकास और गंगा तटो का पुनर निर्मान जैसी योजनाए क्यों न हो बिहार में इन सब को जोरशोर से पुरा करने का काम हो रहा है हालाकि इन में से काफी कुछ आमजनता के लिए खोल दिया गया है वहीं काफी कुछ जल्द ही आमजनता के लिए उपलब्ध हो जाएगा जसे एक बात तो तैय है कि आने वाले समय में अगर बिहारवासी ये सोचे कि किसी टूर पर घुमाते हैं तो उन्हें किसी ओर राजे की तरफ मुड़ने की ज़रूरत नहीं होगी बलकि बिहार भ्रह्मन ही उनकी प्रात्मिताओं में से एक होगा अब परिटन के इसी फ्रेम में चार चांद लगाने के लिए जल्द ही भागलपुर के सुल्तान गंज से अगुवानी घाट महसेतू पर हैंगिंग डॉल्फिन अब्जर्वेटरी का निर्मान कारिया सोर शोर से चल रहा है जानकारों का कहना है कि ये हैंगिंग डॉल्फिन अब्जर्वेटरी अपने आप में ही अनोखा होने वाला है जहां पर लोगों को डॉल्फिन की अठखेलियों का आनंद दिल्वानी के लिए बीच पुल पर गाडियों के पार्किंग की ववस्था होने वाली है जो इसकी मदद से दर्शक सीड़ियों से नीचे उतर कर आराम से गंगा नदी के करीब जाकर एक बड़े प्लाटफॉर्म पर डॉल्फिन की उच्छलकूद को करीब से देख सकेंगे मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार सुल्तान गंज अगुवानी घाट महसेतू स्टेट ओफ दा आर्ट बनाने की योजना है जिससे महसेतू के बीच डॉल्फिन देखने के लिए उब्जर्वेट्री बनाया जाएगा सबसे खास और अनुखी बात ये होगी कि आम लोगों को परिशानी ना हो इसी को ध्यान में रखते वे महसेतू के बीचों बीच गाड़ियों के पार्किंग की विवस्ता होगी चुकि सुल्टान गंच भागरपुर के हलगाओं का ये इलाका डॉल्फिन अभ्यारने शेत्र के रूप में घोशित है इसलिए इस जगे को परिटन के लिहाज से विक्सित करने की योजना भी बनाई जा रही है जैसा कि आपको पता ही है कि गंगानदी पर इस साल एक और पुल बन कर तयार हो जाएगा सुल्तान गंच अगुवानी घाट पुल इसी साल से चालू होने की उमीद है इसे एक बड़ी आबादी को यकीनन बहुत लाब होगा सबसे खास बात ये होगी कि उतर भिहार में ये पुल बरौनी, खगडिया, दालकोला यानि की नह 31 और दक्षिन भिहार में ये पुल मुकामा, लखी सराय, भागलपुर, मिर्जा चौकी यानि नह 80 को जोड़ेगा इस पुल के बन जाने से परिटन के द्वार तो खोलेंगे ही, साथी साथ भागलपुर, विक्रमशिला सेतु के साथ मुंगेर सेतु पर गाडियों का दबाव कम होगा इससे उत्तर भिहार के खगडिया, सहरसा, मध्यपुरा जिले से दक्षिन भिहार के भागलपुर, मुंगेर, जमुई और बांका की दूरी 70-100 किलोमीटर कम हो जाएगी गंगानदी पर बन रहे इस पुल की लंबाई 20 किलोमीटर होगी पुल का सुल्तान गंच 4 किलोमीटर तो खगडिया जिले से अगुवानी घार पुल 16 किलोमीटर है पुल के फाउंडेशन और सब स्ट्रक्चर का 100 प्रतिशत निर्मान हो गया है सुपर स्ट्रक्चर 70 प्रतिशत बन गया है इसके निर्मान में अब तक 1100 करूर रुपे खर्च भी हो गया है उमीद है कि आने वाले समय में बिहार में परिटकों को एक के बाद एक आप्शन जरूर मिलेंगे क्योंकि बिहार सरकार की यही कोशिश है कि छेत्र कोई भी हो वहाँ पर परिटन जरूर हो इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद